बंगाल पर्देस कॉंग्रेस के जो है नाइब सदर मुहमद मुक्तार साब है बंगाल की सियासत को बहुत अच्छी तरीका से समझते हैं और कलकत्ता सरजमीन से आया और जिस तरीका से मालदा और मुर्शिदाबाद में जन सहलाब देखा जा रहा है क्या काते हैं देखिए य अच्छी मंगाल में भाराजोरो नय यातरा का अधिया इंसाफ मिल्ने तक चलता रहेंगा अच्छी के बात है जो हमारे पच्छी मंगाल के इंचार्थ हमारे गुलाम बीर साभ है इनसे हमें बहुत उमीद है जो लोग बंगाल में कॉंगरेश बिशलेव हैं वो एक जूट करने के कोशिश करेंगे और मैं यह भी बोलना जानाओं कि देर आया दुरुस आया मीर साफ बंगाल आए जी यह बहुत खुशी की बात है और यह मीर साफ को यह देन है कश्मीर के बाद सबसे ज़्यादा मैनुटी वोट बंगाल में ही है तो मीर साब को जिस तरह का से कि नितिज कुमार जी को अलग कर दिया जब बहार में यातरा सामिल हुई जिस तरह ज़ारखन में सामिल हुई उस्युभी सुरियन के उपर जो है पोलिटिकल क्राइसिस करके EDOD का मामला आ गिया और मिलन गौरा भी सामिल थे मगर वो उनको BGP में सामिल कर लिया गया तो कह कि एक बात कह रहे हैं कि नहीं तो तो अमारे मीर सामने कहा है यह राम को लेकर प्लिस हो रहा है इसमें हम लोग खिलाव है लिए राम आपका भी है रहा हमारा भी आपका आप्ट मानने वाले यह साजिती जाती बात का रही चल ला है और मोधी के पास कुछ हो नहीं जटने करपसन भीजबी में है को कही बानी और यह कॉंग्रेस के वाले को यह E.D.C.B.I. से ड़ा रहा है लेकिन हमारा नेता रहूल गांधी ना E.D.C.B.I. जटने वाले का मोधी करने बाले है भी जाद है जटने बाले है जने वाले के जाता है Qa. यह E.D.C.B.I.